Hlw friends, BSc2ndsemesterchemistry का जो हम लोग unit 7 देख रहे हैं Kinetics And Mechanism of polymerization, तो आज हम इसमें बात करेंगे नायलोन-6 की। ठीक है, Nylon-6 आपका होता क्या है, इसका निर्माण करना भी बताएंगे और इसको उपयोग भी देखेंगे। ठीक है, तो टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट है और एकदम आसानी से ये video आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो यार प्लीज़ video को लास्ट तक देखना है, स्किप ना कीजिएगा। तो देखो नायलोन-6 को देखते हैं। ठीक है, तो कह रहा है नायलोन-6 को पैरलोन एल के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहा गया, नायलोन-6 जो है आपका, इसे पेरलोन एल के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो आप देखो इसका देखते हैं हम लोग, इसका निर्माण आप कैसे कर सकते हो उसकी भी बात करते हैं, बहुलक का निर्माण या नायलोन-6 का निर्माण। ठीक है, प्रिपरेशन ऑफ पॉलीमर, तो देखो इसका निर्माण कैप्रोलैक्टम, इसका निर्माण कैप्रोलैक्टम के बहुलीकरण अर्थात पॉलीमराइजेशन से होता है। ठीक है, कैप्रोलैक्टम होता है, उसी का जब पॉलीमराइजेशन करोगे, बहुलीकरण करोगे, तब नायलोन-6 बनेगा। तो देखो देखते हैं इसका प्रिपरेशन। तो आपको सिंपल करना क्या है, ये जो नायलोन-6 है इसके लिए आपको बनाने के लिए क्या लेना है, कैप्रोलैक्टम। क्या लेना पड़ेगा, कैप्रोलैक्टम। ठीक है, कैप्रोलैक्टम का स्ट्रक्चर देखो कैसा होता है, आपको बताते हैं यहाँ पे। तो सिंपल देखो आपको कैप्रोलैक्टम बनाते हैं यहाँ पे, जैसे बेंजीन का स्ट्रक्चर होता है वैसे इतना देखो बना लेना आपको यहाँ पे, ये आपको जैसे हो गया ना उसी टाइप से आपको बनाना है। और यहाँ पे देखो ये सी ओ, यहाँ पे सी ओ कर देना है, देखो सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे एन और एच, ठीक है, और इससे जोड़ देना है। ठीक है, तो ये आपका देख सकते हो ये है कैप्रोलैक्टम का फॉर्मूला। ठीक है, देखो यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये आपका क्या है, कैप्रोलैक्टम का फॉर्मूला। ठीक है, इसे आप देखो किस टाइप से और भी लिख सकते हो। देखो यहाँ पे ये सब जगह सी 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 अर्थात कार्बन लगा हुआ है ना, तो कार्बन अलग अलग लगा लो, तो यहाँ पे C H two C H two मतलब आपका कार्बन लगा है तो C H two C H two, पाँच जगह आपका था तो पाँच जगह हमने लगा लिया। ठीक है, देख सकते हो। और आपका यहाँ पे सी ओ और फिर एन एच, तो आसानी से इसको सिंगल सिंगल बॉन्ड से जोड़ देते हैं। तो ये देख सकते हो आपका ये जुड़ गया, ये जुड़ गया, ये कार्बन इससे, ये कार्बन इससे, ये आपका ऐसे और ये आपका इससे। ठीक है, तो देख सकते हो आपका ये हो गया क्या, सॉरी ये वाला बॉन्ड आपका नाइट्रोजन से लगेगा, देख सकते हो वहाँ पे नाइट्रोजन पे था ना, तो ये आपका सी ओ एन एच इस टाइप से जुड़ जाएगा। देखो वहाँ पे सी कार्बन पे था और फिर वो वाला बॉन्ड आपका नाइट्रोजन से जुड़ा था। ठीक है, तो ये आपका कैप्रोलैक्टम का स्ट्रक्चर है पूरा। ठीक है, इसी से हम नायलोन-6 बनाएंगे। ठीक है, नायलोन-6 का निर्माण इसी कैप्रोलैक्टम से होगा। तो चलो देखते हैं कैसे आप कैप्रोलैक्टम का निर्माण कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे आपका जितने कार्बन थे उसको दिखाया गया। आप देखो प्रिपरेशन ऑफ पॉलीमर, पहले आपको कैप्रोलैक्टम लिख लेना है सिंपल, तो C H two C H two, यहाँ पे भी सी एच टू और नीचे सी एच टू। ठीक है, ऊपर लिखना है सी ओ और एन एच। ठीक है, इतना लिख लिया। अब बॉन्ड से जोड़ दो, देख सकते हो आसानी से इस बॉन्ड से इसको जोड़ा, ये आपका जुड़ गया, ये जुड़ गया और ये जुड़ गया। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, कैप्रोलैक्टम। ठीक है, अब कर रहे क्या कि नायलोन-6 बन जाए इस कैप्रोलैक्टम से, इसका पॉलीमराइजेशन करने को कहा गया है, तो चलो करते हैं इसका पॉलीमराइजेशन। तो आपको सिंपल करना क्या है, इसकी क्रिया कर देनी एच टू ओ से।
जल से इसकी क्रिया कर देनी है और इसको कर देना है गर्म, ठीक है। एच टू ओ से इसकी क्रिया करनी है और इसको जब गर्म करोगे तो आपका यहाँ पे जल का इस पे योग हो जाएगा। देखो एच ओ एच भी लिख सकते हो एच टू ओ को, ठीक है, एच ओ एच। तो देखो यहाँ पे आपको जब एच ओ एच लिख दोगे तो ये आपका यहाँ बनेगा कैसे, सी ओ एन एच है, आपको देख सकते हो। ये एन एच जो है इस पर एक हाइड्रोजन जोड़ के एन एच टू लगा लो, देखो एक हाइड्रोजन जोड़ गया एन एच टू, और यहाँ पे आपके पाँच देख सकते हो सी एच टू पाँच जगह लगे हुए हैं, तो यहाँ पे लिख दो सी एच टू का होल फाइव, ठीक है। और फिर देखो इतना हो गया, अब ये आगे था सी ओ, देखो सी ओ आपका बच रहा है ना, और यहाँ पे ओ एच बच रहा है, तो जोड़ दो इसे सी डबल ओ एच, ठीक है, और इसको ये ऐसे बंद कर दिया, ये आपका बन गया कैप्रोइक एसिड, ठीक है। तो N H two C H two का whole five C double O H, N H H hydrogen से जुड़ा एन एच टू, फिर सी एच टू फाइव थे तो फाइव और सी ओ ओ ओ एच मिलकर सी डबल ओ एच, इसका नाम हो गया कैप्रोइक एसिड, कैप्रोइक अम्ल, ठीक है। तो देख सकते हो इतना तो बना लोगे, कैप्रोलैक्टम से कैप्रोइक एसिड बन गया। आप इसी की क्रिया आपको करनी है, इसका बहुलीकरण जब कर दोगे तो बन जाएगा नायलोन-6। तो चलो बनाते हैं इसको। तो देखो इसको हम लोग नीचे भी आपका नोट कर लेते हैं, फिर बनाते हैं, ठीक है, कैप्रोइक एसिड को। तो देखो इसको देखते हैं, नीचे लिखते हैं, ये आपका हो गया कैप्रोइक एसिड, ठीक है, N H two C H two को whole five C double O H. अब क्या करें इसका, इसका आपको 210 डिग्री सेंटीग्रेड पे बहुलीकरण अर्थात पॉलीमराइजेशन करा देना है, ठीक है, 210 डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो होगा क्या, यहाँ से देखो आपका फिर से एक हाइड्रोजन एन एच टू का, और आपका देखो यहाँ से एक हाइड्रोजन और यहाँ से ओ एच आपका बाहर निकल जाएगा और आपका बन क्या जाएगा नायलोन-6। तो देखो बनाते हैं, यहाँ पे आपको एन एच, यहाँ पे सी एच टू फाइव थे तो फाइव लिख दो, सी एच टू को होल फाइव, और आगे हो जाएगा सी ओ। देखो यहाँ से एक ओ एच तो निकल गया, बचा सी ओ, ठीक है। आप देखो जैसे बहुलीकरण बहुलक में बनाते हो, ये आपको ऐसे यहाँ से बॉन्ड कर देना है, ये आपका कोष्ठ बंद हो जाएगा और बाहर लिख देना एन, ठीक है। एन अणु लिए थे इसके, तो आपको यहाँ पे एन अणु लिख लेने कि हमने इसके एन मॉलिक्यूल को लिए हैं, ठीक है। तो देखो एन मॉलिक्यूल लिए तो आपका आसानी से देखो यहाँ पे जो ओ है आप ऐसे भी लिख सकते हो या ऊपर डबल बॉन्ड लगा के ओ लिख दो, ठीक है, सी डबल बॉन्ड हो। तो ये आपका बन क्या चुका है नायलोन-6, ठीक है। एन मॉलिक्यूल को कैप्रोइक एसिड के ले लिए और आपका क्या बन गया नायलोन-6 बन गया, ठीक है। एकदम आसानी से नायलोन-6 का निर्माण कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, एकदम आसान है, ठीक है। तो कैप्रोलैक्टम का एच टू ओ से क्रिया हुई, कैप्रोइक एसिड, कैप्रोइक एसिड को 210 डिग्री सेंटीग्रेड पे पॉलीमराइजेशन कर दिया, नायलोन-6 बन गया, ठीक है। एकदम आसान है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो देख सकते हो ये एक पॉलीमर बन चुका है नायलोन-6। तो इसका प्रिपरेशन देखा, आप उपयोग भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये था प्रिपरेशन ऑफ कैप वो नायलोन-6, ठीक है, कैप्रोलैक्टम से बना। इसका निर्माण कैप्रोलैक्टम के बहुलीकरण से होता है, ठीक है। आप देखते हैं इसके उपयोग, तो उपयोग देखो, इसका मुख्य उपयोग टायर के धागों, टायर कॉर्ड्स, कपड़ा एवं रस्से बनाने में किया जाता है। तो ये हो गया इसके उपयोग नायलोन-6 के, ठीक है। एकदम आसान टॉपिक था। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.